को झारखंड नोटबुक चैनल में हार्दिक स्वागत है। इससे पहले के सेशन में हम लोग बात किए थे Para Teacher का क्लास वन से फाइव तक का syllabus के बारे में। इस सेशन में हम लोग बात करेंगे लेवल टू यानी कि क्लास सिक्स से एट तक का क्या syllabus है। जितने भी पारा शिक्षक अभी झारखंड में है, झारखंड सरकार के नियमानुसार सभी को आकलन परीक्षा पास करना है। अगर आप आकलन परीक्षा पास करते हैं तो बहुत सारे बेनिफिट आपको मिलेगा। That's all known to you, जो आप सभी को पता है। तो इसमें हम लोग बात करेंगे क्लास सिक्स से एट तक के syllabus में क्या-क्या है, क्या-क्या पढ़ना है आपको, कितने पेपर है। सबसे पहले हम लोग नंबर पेपर की बात करेंगे। तो जो आकलन परीक्षा होगा दो कैटेगरीज में इसको बांटा गया है। एक कंपलसरी सब्जेक्ट रहेगा आपका और दूसरा रहेगा आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट। तो नंबर ऑफ कंपलसरी पेपर जो है आपका, चाहे आप जो भी टीचर है, साइंस टीचर, लैंग्वेज टीचर और एसएसटी टीचर, कंपलसरी पेपर आपका पाँच होगा। कितना होगा? पाँच आपका कंपलसरी पेपर। और ऑप्शनल में आपको तीन पेपर चूज करना है अकॉर्डिंग टू योर कैटेगरी, यानी कि आप किस कैटेगरी के टीचर है, किस सब्जेक्ट कैटेगरी के टीचर में आते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कंपलसरी सब्जेक्ट्स की बात करते हैं, फिर हम लोग एक एक करके ऑप्शनल टीचर यानी कि ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करेंगे। तो कंपलसरी पेपर में जो पेपर वन है वो है आपका सीडीपी का पेपर है, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोगी, जिसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपसे पूछा जाएगा वो एटीन पूछा जाएगा। तो इस प्रकार से फुल मार्क्स जो हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एटीन। अब हम लोग कंपलसरी पेपर टू को देखते हैं। तो इसमें दो प्रकार के टीचर आएंगे, एक हिंदी असिस्टेंट टीचर, एक उर्दू असिस्टेंट टीचर। तो जो हिंदी वाले हैं, हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं, हिंदी टीचर हिंदी का है, तो हिंदी वालों के लिए क्या करना होगा, लैंग्वेज चूज करने के लिए आपको हिंदी से आएगा अठारह। कितना आएगा, अठारह, टोटल एटीन क्वेश्चन, यानी कि language paper one, language paper two. आप बहुत ध्यान से समझेंगे, पेपर वन आपका सीडीपी का है, पेपर टू आपका लैंग्वेज वन का है, जिसमें हिंदी का अठारह और इंग्लिश का अठारह, अगर आप हिंदी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अगर आप उर्दू कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका उर्दू से अठारह क्वेश्चन आएंगे और इंग्लिश से अठारह। तो इस प्रकार से पेपर टू में टोटल मार्क्स जो है आपका छत्तीस मार्क्स है। कितना मार्क्स है, छत्तीस। किसमें, लैंग्वेज वन के पेपर में आपका टोटल छत्तीस मार्क्स है, जो दो भाग में डिवाइड है, अठारह अठारह करके, हिंदी इंग्लिश या तो आपको उर्दू इंग्लिश, इन दोनों में से कोई एक चूज करना होगा। अब हम लोग लैंग्वेज टू की बात करते हैं। तो लैंग्वेज टू जो है आपका, लैंग्वेज टू की बात करते हैं तो कोई भी आपको रीजनल सब्जेक्ट या ट्राइबल सब्जेक्ट में से कोई भी एक आपको चूज करना होगा। इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका थर्टी सिक्स रहेगा, टोटल मार्क्स रहेगा आपका थर्टी सिक्स। और पेपर फोर की अगर हम लोग बात करें कंपलसरी पेपर का, तो इसमें जो है टोटल आपका ट्वेंटी फाइव, कितना, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछा जाएगा ट्वेंटी फाइव मार्क्स के लिए मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग में। अब हम लोग बात कर लेते हैं आगे की ओर।
आगे आपका ऑप्शनल पेपर है, पेपर नंबर फाइव, बट इसमें कैटेगरी आपको समझाएंगे इसमें बेहतर तरीके से, एक एक करके हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मैथो मैथमेटिकल साइंस या साइंस टीचर के, यानी कि आप मैथ कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, बीएड अगर आप मैथ से किए होंगे तो, और या साइंस टीचर साइंस कैटेगरी में आप बिलोंग करते हो तो, तो आपका एक कंपलसरी ऑप्शनल सब्जेक्ट रहेगा, जिसे जैसे कि यहाँ पर है मैथ और साइंस दोनों के लिए मैथ आपका कंपलसरी रहेगा, जिसमें टोटल 45 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। कितना? 45। अब ऑप्शनल सब्जेक्ट दो और ऑप्शनल सब्जेक्ट तीन जो है, इन चारों सब्जेक्ट में से कोई भी दो आपको चूज करना है। चार सब्जेक्ट क्या क्या है? Physics, chemistry, botany and zoology. इनमें से कोई भी दो आपको चूज करना है, चारों नहीं चूज करना है। तो इस प्रकार से इस कैटेगरी में आप यहाँ पर देखेंगे, यानी कि पेपर फाइव में आप देखेंगे तो टोटल तीन सब्जेक्ट है। कितना सब्जेक्ट है? तीन। पहला कंपलसरी ऑप्शनल सब्जेक्ट, दूसरा ऑप्शनल सब्जेक्ट टू और तीसरा ऑप्शनल सब्जेक्ट थ्री, और तीनों मिला के आपका हो जाता है 135 नंबर। कितना हो जाता है? 135। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, एसएसटी टीचर की बात कर लेते हैं। अगर आप एसएसटी टीचर से बिलोंग करते हैं तो आपका जो रहेगा कोई भी तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज करना है इन सब में से। टोटल आपको ऑफर क्या क्या किया गया है? हिस्ट्री का है, ज्योग्राफी है, political science, economics, sociology, accountancy and business studies. But इनमें से सिर्फ आपको तीन ऑप्शनल पेपर को चूज करना है, जिसमें से भी आप ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन या जिसमें आप फील करते हैं कि आप आराम से पास कर सकते हैं। इनमें से हिस्ट्री चूज कर सकते हैं आप, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन चूज कर सकते हैं, या आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सोशोलॉजी का कॉम्बिनेशन चूज कर सकते हैं। दैट्स टोटली अपन यू कि आप किसका कॉम्बिनेशन चूज करते हैं, बट आपको सिर्फ तीन ही लेना है। कितना लेना है? तीन ही लेना है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा आप। तो इसमें टोटल 135, टोटल कितना? 135। अब हम लोग आगे बात करते हैं लैंग्वेज टीचर, जो भी लैंग्वेज शिक्षक है उनके लिए क्या है। तो उनके लिए पहला एक कंपलसरी पेपर है, कंपलसरी लैंग्वेज सब्जेक्ट है, वो है इंग्लिश का। किसका? इंग्लिश का। और इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो पूछा जाएगा 68 पूछा जाएगा। और लैंग्वेज वालों के लिए सिर्फ दो ही ऑप्शनल सब्जेक्ट है, ऑप्शनल सब्जेक्ट वन जो कि कंपलसरी है और वो है इंग्लिश का पेपर 68 नंबर का। दूसरा ऑप्शनल सब्जेक्ट टू जो है वो आपका इन सब में से चूज करना है, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, बांग्ला या ओडिया। जैसे एज फॉर एग्जांपल अगर आप हिंदी लेते हैं तो आप खाली एक ही सब्जेक्ट चूज करेंगे। अगर आप बांग्ला लेते हैं, अगर आप बांग्ला लेंगे तो सिर्फ आपको एक ही सब्जेक्ट चूज करना है, वो बांग्ला चूज करना है। तो यहाँ आपको टोटल 67 क्वेश्चंस आएंगे। कितना? 67। तो इस प्रकार से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका हो जाएगा 135, 135 मार्क्स के लिए। अब हम लोग बात करेंगे तो टोटल आपका जो ग्रैंड टोटल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? 250। कितना हो जाएगा? 250। कितना हो जाएगा? 250 नंबर का आपका टोटल एग्जाम होगा।
आपका जो syllabus and level of exam रहेगा वो इंटरमीडिएट के आसपास लेवल रहेगा, बट इंटरमीडिएट तक का पेपर नहीं पूछा जाएगा, कुछ ही सवाल पूछा जाएगा उससे। बाकी आप टेंथ तक का अगर क्लियर कर लेते हैं और इलेवेंथ ट्वेल्थ का कुछ सिलेक्टेड चैप्टर को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो आकलन परीक्षा आप बेहतर मार्क्स से पास कर सकते हैं। आगे आने वाले समय में हम लोग आकलन परीक्षा से जुड़े बहुत सारी चीज़ों के बात बारे में बात करेंगे, कंटेंट रिलेटेड कि आपको क्या पढ़ना है, किस सब्जेक्ट से पढ़ना है, किस बुक से पढ़ना है, कौन सा पेपर के लिए कौन सा बुक बुक आपको कवर करना है, तो इस सारे के बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो आप चैनल से जुड़ेंगे ताकि आपको एक नया एज मिले और आपको आकलन परीक्षा पास करने में हेल्प हो। That's all for today, thank you and Johar Jharkhand.